नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सभी झारखंड वासियों को निःशुल्क वैक्सीन दिलाना हमारी प्राथमिकता, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। जी हां, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि राज्य में कोविड टेस्टिंग और कोरोना से रिकवरी लगातार बढ़ रही है तथा पिछले 10 दिनों में संक्रमण दर में भी काफ़ी कमी आई है। आईसीयू, ऑक्सीजन युक्त बेड व जनरल बेड की संख्या में भी पिछले एक महीने में काफ़ी बढ़ोतरी की गई है तथा इसके साथ ही माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि आपकी सरकार आपकी सुरक्षा के लिए हर जरूरी प्रयास कर रही है, पर इन प्रयासों में कमी के कारण आपको हुई किसी भी तरह की परेशानी के लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। आपको भरोसा दिलाना चाहूँगा कि अपने सीमित संसाधनों में हम आपको बेहतर से बेहतर सभी सुविधा अवश्य उपलब्ध कराएंगे तथा अब सभी झारखंड वासियों को निःशुल्क वैक्सीन दिलाना हमारी अगली प्राथमिकता है। शिबू सोरेन ने लिया कोरोना वैक्सीन का पहला डोज। झारखंड मुक्ति मोर्चा सुप्रीमो सह राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन ने सोमवार को कोरोना वैक्सीन का पहला डोज लगवाया। बता दें कि झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष और राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। रिम्स के जूनियर डॉक्टर सिराजुद्दीन का कोरोना से निधन। जी हां, रिम्स के जूनियर डॉक्टर सिराजुद्दीन का निधन कोरोना से हो गया है। वह कोरोना मरीजों की सेवा में लगे थे। बता दें कि डॉक्टर सिराजुद्दीन 10 दिन पहले कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। उनका इलाज किया जा रहा था। इलाज के क्रम में ही उनकी हालत ज़्यादा बिगड़ गई तथा देर रात उनका निधन हो गया। कोरोना गाइडलाइन के उल्लंघन पर कई दुकानों को किया गया सील। जी हां, खूंटी जिले के उपायुक्त शशि रंजन के निर्देश पर जिले में मास्क चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। इसी कड़ी में गाइडलाइन का उल्लंघन करने पर संबंधित दुकानों को सील किया गया तथा विधि सम्मत कार्रवाई की गई तथा मौके पर यह भी बताया गया कि सभी लोग अनिवार्य रूप से मास्क पहने तथा दो गज की सामाजिक दूरी का पालन करें। इस दौरान सभी जिलावासियों से अपील की गई कि घर में रहे, सुरक्षित रहे तथा कोरोना गाइडलाइन का अनुपालन करें। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बिरसा जीवन आयुष कार्यक्रम का किया शुभारंभ। जी हां, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को अपने आवासीय कार्यालय से बिरसा जीवन आयुष कार्यक्रम का ऑनलाइन शुभारंभ किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि इस वैश्विक महामारी पर काबू पाने के लिए राज्य सरकार कई नए आयामों पर काम कर रही है। आज इस कड़ी में एक और कार्यक्रम का ऑनलाइन शुभारंभ किया जा रहा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि इस कार्यक्रम के तहत कोरोना संक्रमित मरीजों को बिरसा जीवन आयुष किट उपलब्ध कराया जाएगा। बिरसा जीवन आयुष किट में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए इम्यूनिटी बूस्टर दवाइयाँ रहेगी, जो कोविड संक्रमित मरीजों को जल्द स्वस्थ करने में उपयोगी होगा। रांची उपायुक्त ने कोविड संक्रमितों की व्यवस्थाओं का किया औचक निरीक्षण। जी हां, रांची डिस्ट्रिक्ट के कोविड हेल्थ सेंटर और डोरंडा स्थित सीएचसी रेसलदार में संक्रमित मरीजों का इलाज किस तरह से हो रहा है और अस्पताल में व्यवस्था कैसी है, इसका रांची उपायुक्त छवि रंजन ने औचक निरीक्षण किया। बता दें कि सदर अस्पताल में निरीक्षण के दौरान उपायुक्त छवि रंजन ने कहा कि अस्पताल में अटेंडेंट पास के साथ ही अंदर आएँ, इसका विशेष ध्यान दें।
सबके सहयोग से टूटेगी कोरोना संक्रमण की चेन, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में संथाल परगना प्रमंडल के मंत्री, सांसद एवं विधायकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक हुई। जनप्रतिनिधियों ने अपने अपने सुझावों के साथ मधुपुर, सारठ एवं देवघर विधानसभा क्षेत्र की समस्याओं एवं आवश्यकताओं से अवगत कराया। बता दें कि कोविड संक्रमण की रोकथाम एवं बचाव को लेकर किए जा रहे विभिन्न कार्यों की तारीफ की गई तथा कहा गया कि मुख्यमंत्री की अगुवाई में आगे भी सभी को मिलकर प्रयास करने की आवश्यकता है ताकि संक्रमण की चेन को तोड़ते हुए स्वास्थ्य व्यवस्थाओं व संसाधनों को और भी बेहतर व मजबूत बनाया जा सके। जमशेदपुर में ट्रेलर और टाटा मैक्सिको के बीच हुई भीषण टक्कर, आठ लोगों की हुई मौत। जी हां, जमशेदपुर में सोमवार की देर रात भीषण हादसा हो गया। सरायकेला खरसावां जिले के चांडिल में ट्रेलर और टाटा मैक्सिको के बीच टक्कर में आठ लोगों की मौत हो गई। हादसे में टाटा मैक्सिको के परखच्चे उड़ गए। बता दें कि आसपास के लोगों की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और बचाव और राहत कार्य शुरू किया गया, जिसमें घायलों को अस्पताल भेज दिया गया है। लातेहार जिले में एक लाख रुपए का इनामी उग्रवादी गिरफ्तार। जी हां, लातेहार जिला पुलिस ने एक बड़ी सफलता हासिल करते हुए बालूमाथ थाना क्षेत्र के पांकी मोड़ के पास से सोमवार को उग्रवादी संगठन टीएसपीसी के एरिया कमांडर राकेश साव को गिरफ्तार कर लिया है। बता दें कि गिरफ्तार उग्रवादी एक लाख रुपए का इनामी है। कोरोना अपडेट। झारखंड में कोरोना संक्रमण की रफ्तार कम होती नजर आ रही है। पिछले कुछ दिनों के मुकाबले आज कोरोना के आंकड़े सकारात्मक परिणाम दिखा रहे हैं। बता दें कि राज्य में पिछले 24 घंटों के दौरान चार हज़ार एक सौ उनहत्तर कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं तथा इसी के साथ ही एक्टिव मरीजों की संख्या अब अंठावन हज़ार आठ सौ छः पर पहुंच गई है तथा 24 घंटों के दौरान संतानवे लोगों की मौत हो गई है। स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक कोरोना को हराने वालों की संख्या 6000 से ज़्यादा है। बता दें कि राज्य के राजधानी रांची में सबसे ज़्यादा सात सौ उन्यासी नए मामले सामने आए हैं। झारखंड में सरकारी स्कूलों के बच्चों का होगा ऑनलाइन टेस्ट। जी हां, राज्य के सरकारी स्कूलों के बच्चों का ऑनलाइन टेस्ट होगा। बच्चे पिछली कक्षाओं के विषय और पढ़ाई के बारे में कितना कुछ जानते हैं और समझते हैं, इसका आकलन किया जाएगा। शनिवार को इसका आयोजन होगा। झारखंड शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद इसकी तैयारी कर रहा है। राज्य सरकार ने छात्र छात्राओं में सीखने की कला का मूल्यांकन सह टेस्ट लेने का निर्णय लिया है। इसमें दूसरी से नौवीं कक्षा तक के छात्रों का ऑनलाइन मूल्यांकन किया जाएगा। कोरोना की तीसरी लहर से पहले बच्चों के लिए मुकम्मल व्यवस्था करेगी सरकार, सीएम हेमंत सोरेन। जी हां, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को सरकार ने गंभीरता से लिया है। इस कारण दो दिन के अंदर राज्य और देश के बेहतरीन शिशु रोग विशेषज्ञों के साथ वर्चुअल बैठक की जाएगी। इस बैठक में प्राप्त होने वाले सुझावों के आधार पर राज्य में बच्चों के लिए सरकार फुल प्रूफ व्यवस्था खड़ी करेगी। उन्होंने यह बात वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सांसदों और विधायकों के साथ कोरोना संक्रमण की समीक्षा के दौरान कही। सीएम ने कहा कि ग्रामीण क्षेत्रों के सभी आइसोलेशन सेंटर और क्वारंटाइन सेंटरों को दुरुस्त किया जाएगा। साथ ही चौदहवें तथा पंद्रहवें वित्त आयोग की राशि का भी उपयोग संक्रमितों के इलाज पर हो, यह सुनिश्चित किया जाएगा।
झारखंड में 18 प्लस वालों को 14 से लगेगी वैक्सीन, सीएम सोरेन ने किया ऐलान। जी हां, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को ऐलान किया कि राज्य में 14 मई से 18 से 44 वर्ष के लोगों का निःशुल्क टीकाकरण शुरू होगा। उन्होंने कहा कि झारखंड के सभी लोगों को निःशुल्क वैक्सीन दिलाना हमारी प्राथमिकता है। उन्होंने यह घोषणा पलामू और संथाल परगना के सांसदों और विधायकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कोरोना संक्रमण की समीक्षा के दौरान की। उन्होंने कहा कि केंद्र से जैसे जैसे वैक्सीन मिलेगी उसे लोगों तक पहुंचाया जाएगा। सीएम ने सांसदों और विधायकों से टीकाकरण को लेकर गांव में फैली भ्रांतियां को दूर करने के लिए जागरूकता फैलाने के लिए आगे आने का आग्रह किया। सीबीएसई दसवीं रिजल्ट का लिंक हुआ एक्टिव, इंटरनल मॉडरेशन पॉलिसी सभी को मानना होगा जरूरी। जी हां, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई से मान्यता प्राप्त स्कूलों के दसवीं के विद्यार्थियों के लिए अच्छी खबर है। Central school of secondary education यानी सीबीएसई ने कक्षा दस का रिजल्ट देने की तैयारी शुरू कर दी है। बोर्ड ने रिजल्ट तैयार करने के साथ ही नतीजों की घोषणा का शेड्यूल भी जारी कर दिया है। इसके लिए सीबीएसई ने ई परीक्षा पोर्टल पर एक लिंक डालकर उसे एक्टिव कर दिया है। बोर्ड ने देश भर के सीबीएसई स्कूलों को यह निर्देश दिया है कि इस पोर्टल में विद्यार्थियों के मार्क्स अपलोड करना शुरू कर दे ताकि ससमय रिजल्ट निकाला जा सके। साहिबगंज सदर अस्पताल पहुंचा ऑक्सीजन प्लांट। जी हां, साहिबगंज सदर अस्पताल में लगाने के लिए एक ऑक्सीजन प्लांट सोमवार की सुबह यहां पहुंचा। उसे इंस्टॉल करने का काम भी शुरू कर दिया गया है। एक दो दिन में उसके चालू हो जाने की पूरी उम्मीद है। इस प्रकार साहिबगंज सूबे का दूसरा जिला होगा जहां सरकारी अस्पताल में ऑक्सीजन प्लांट लग जाएगा। इससे पूर्व खूंटी में भी ऑक्सीजन प्लांट लगाया जा चुका है। बता दें कि सदर अस्पताल में 50 बेड तक ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए पाइपलाइन का काम पहले ही पूरा किया जा चुका है। प्लांट लगने के बाद हाई फ्लो ऑक्सीजन मरीजों को मिल सकेगा। उधर राजमहल विशेष कोविड सेंटर में भी पाइपलाइन का काम पूरा हो चुका है। हालांकि वहां के लिए ऑक्सीजन प्लांट आने में अभी विलंब होने की उम्मीद है। बिना आंधी पानी के भी बिजली कटने पर सरयू राय ने ली विद्युत महाप्रबंधक की खबर। जी हां, जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरयू राय ने सोमवार को सरकार के दो विभागों, ऊर्जा विभाग व शिक्षा विभाग के कार्यकलापों की जानकारी ली। इसी क्रम में उन्होंने विद्युत विभाग के महाप्रबंधक से भी पूछा कि आंधी पानी नहीं रहने के बावजूद गैर कंपनी इलाकों में प्रतिदिन आधा से लेकर चार से पाँच घंटे तक बिजली क्यों कट कटी रहती है। तो विद्युत महाप्रबंधक प्रतोष कुमार ने कहा कि उन्हें इसकी जानकारी नहीं है, दुरुस्त कराएंगे। सरयू राय ने कहा कि उन्हें विगत पंद्रह दिनों से शिकायतें मिल रही है कि आंधी पानी नहीं रहने के बावजूद जमशेदपुर पूर्वी के गैर कंपनी इलाकों में प्रतिदिन आधा और कहीं-कहीं चार से पाँच घंटे के लिए बिजली कट जाती है।